Hello guys, Stock Market News for earn में आप सभी का स्वागत है। आज है ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर, बात करेंगे Yes Bank के बारे में। दोस्तों Yes Bank में हमारा पहला टारगेट अट्ठारह रुपए का अचीव हो चुका है। साथ ही काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट Updates यहाँ पर अवेलेबल हैं जो आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ। दोस्तों यहाँ पर Yes Bank का आगे क्या मूव रहने वाला है उसको डिस्कस करने के लिए Yes Bank के Technical Chart को नज़दीक से देखेंगे। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि Yes Bank में काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पर आई थी जो कि दोस्तों आप देख सकते हैं और आपको डेफिनेटली यहाँ पर शायद मालूम भी होगी कि Yes Bank का जो यूपीआई प्लेटफॉर्म है दोस्तों उसने नवंबर मंथ में हाईएस्ट रिकॉर्ड ऑफ ट्रांजैक्शंस किए हैं। यानी कि दोस्तों यहां पर आपको जानने के लिए मिलेगा कि Yes Bank ने तकरीबन 18.93 मिलियन ट्रांजैक्शंस किए हैं जिनकी अमाउंट तकरीबन 1998 करोड़ के लगभग है। यानी कि दोस्तों Yes Bank कितना डिजिटली ग्रूम है इस चीज को आप यहां से समझ सकते हैं। यानी कि यहां पर ट्रांजैक्शन करना कंपैरेटिवली दूसरे बैंकों से ज्यादा बेटर है, इसी वजह से यहां पर दोस्तों इस प्लेटफॉर्म को यूज ज्यादा किया जा रहा है। क्योंकि यहां पर अगर आईसीआईसीआई बैंक की बात की जाए तो जो कि सेकंड नंबर पर है दोस्तों, उसमें 12.7 मिलियन ट्रांजैक्शंस हुए हैं। तो दोस्तों आप यहां पर समझ सकते हैं कि Yes Bank क्यों फ्यूचर का एक बैंक है, क्यों इसको हमेशा से एक फ्यूचर का बैंक कहा जाता है, क्योंकि दोस्तों Yes Bank कंपैरेटिवली दूसरे किसी भी बैंक से डिजिटली ज्यादा अच्छा है। वहीं दोस्तों मैं बात करना चाहूंगा आपसे इस चीज के बारे में भी कि Yes Bank जो है मिड कैप से लार्ज कैप भी होने वाला है, जिसको हमने अपनी वीडियो में डिस्कस भी किया था। तो दोस्तों यहां पर काफी सारी यहां पर न्यूज पहले भी आई थी जो कहीं ना कहीं इशारा करती थी कि Yes Bank मिड कैप से लार्ज कैप में आने वाला है दोस्तों। क्योंकि यहां पर अगर हम यहां पर एक रिपोर्ट की बात सुने जो कि दोस्तों यहां पर ब्रिक वर्क ने अपग्रेड किया था Yes Bank की डेप्ट इंस्ट्रूमेंट को डी से दोस्तों डबल बी प्लस में। तो दोस्तों यहां पर कुछ ऐसी चीजें होती हैं जिनको हमेशा नोटिस करना चाहिए। साथ ही दोस्तों एक रिपोर्ट भी यहां पर थी जिसमें Yes Bank जो था वो यहां पर कुछ इन्वेस्टर्स के साथ मिलकर एक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी जो तकरीबन चालीस हजार करोड़ के लगभग है उसको भी बनाने वाला था। तो दोस्तों इन सारी चीजों का सीधी तरीके से इंडिकेशन था कि Yes Bank मिड कैप से लार्ज कैप में जाने वाला है दोस्तों। तो यहां पर ये सारी चीजें काफी इंपॉर्टेंस रखती हैं जो आगे चल के दोस्तों उन लोगों के लिए जिनको एक सही समय पे निवेश करना होता है वो यही सारी चीजों को नोटिस करते हैं और एक सही समय पर खरीदारी करते हैं। वहीं दोस्तों एक और चीज है जो आपको पता होनी चाहिए, Yes Bank ने दोस्तों यहां फ्राइडे को तकरीबन पंद्रह लाख इक्विटी शेयर्स बेचे हैं। किसके दोस्तों? कॉफी डे ग्रुप के, जिसको ऑन करता है सीकर लॉजिस्टिक। तो दोस्तों ये भी अपने आप में काफी इंपॉर्टेंस रखता है। हालांकि Yes Bank ने क्यों इनके स्टेक्स बेचे हैं, डेफिनेटली दोस्तों इनका जो पैसा दोस्तों यहां से आएगा वो आगे चल के Yes Bank की ग्रोथ में ही लगेगा। डेफिनेटली एक बैंक के लिए पैसा किस तरीके से अहम है इस चीज को, अ, ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है दोस्तों। बाकी मैं आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आप Technical Chart को यहां अगर देखेंगे तो काफी सारी यहां पर आपको इंफॉर्मेशन देखने के लिए मिलेगी। क्योंकि दोस्तों यहां पे एक चीज है जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा। दोस्तों यहां पर एक गैप है, दोस्तों यहाँ पर जिस तरीके की हमने एक तेजी देखी है, तेजी के बाद दोस्तों आपको बिल्कुल भी गिरावट से डरना नहीं है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ये जो गैप है, ये गैप दोस्तों अगर फिल हो जाता है तो काफी अच्छी चीज है, क्योंकि इसके बाद सीधे हमको यहाँ पे तेजी देखने के लिए मिलेगी। तो दोस्तों ये गैप कितने पे है जरा वो मैं आपको बता देता हूं। तो दोस्तों तकरीबन 17.30 के लगभग, यानी कि दोस्तों तकरीबन 17.30 के लगभग अगर ये आता है या 17 रुपए के लगभग, तो दोस्तों आपके पास पूरी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है यहां पर खरीदारी करने की। यानी कि दोस्तों 17 रुपए पर आपके पास फिर से एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है दोस्तों, जिसको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों Yes Bank का जो अल्टीमेट यहां पर अभी एक टारगेट है वो चौबीस रुपए का है, जहां पर जाने के बाद Yes Bank रुकेगा नहीं दोस्तों। इसको क्रॉस करने के बाद यहां पर और भी ज्यादा तेजी आएगी और भी बड़ी बड़ी कैंडल आपको यहां पर देखने के लिए मिलेंगी। और बहरहाल आपको यहां पर गिरावट से बिल्कुल भी डरना नहीं है, ये कैंडल बिल्कुल भी इस तरीके की नहीं है कि यहां पर आपको डरने की जरूरत है। तो दोस्तों इन सारी चीजों को आपको समझना है और यहां पर जो गैप है दोस्तों उसको फिल करने Yes Bank डेफिनेटली नीचे आएगा। हमने पहले भी देखा था दोस्तों वहां पे इसने सारे अपने गैप्स को फिल किया है, डेफिनेटली इसको भी ये फिल करेगा, क्योंकि Yes Bank अपने technical analysis के हिसाब से ही काम कर रहा है। तो दोस्तों यहां पर आपको सत्तर रुपए पर फिर से बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, वहां पे आप खरीद सकते हैं और आपको यहां पर जो टारगेट देखने के लिए मिलेगा वो तकरीबन चौबीस रुपए का होगा, या आप अपने आप को एवरेज भी कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहां पर जो भी गिरावटें होंगी वो आगे चल के आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगी। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ अपनी वीडियो को मैं यहीं पर खत्म करता हूं। आपसे मिलूंगा मैं अपनी अगली वीडियो में। चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, उसका जो बेल आइकन है दोस्तों उसे प्रेस कर दीजिए, आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का ग्रुप में ना भूलिएगा। चलिए thank you.